हेलो, जैसा कि आप जानते हैं गूगल का Pixel 6a फ़ोन आने वाला है जल्दी ही और मैं इसको लेकर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। क्यों मैं इसको लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, ऐसी इसमें क्या खास बात है, क्यों ये फ़ोन इतना स्पेशल है, इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे और मैं अपने थॉट्स को आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आप देखें तो आजकल जो फ़ोन के प्राइसेस हैं वो काफ़ी हाई होने लग गए हैं और ऐसे मार्केट में अगर कोई अच्छे प्राइस में यानी कि एक्सपेंसिव ना हो और अफोर्डेबल हो, उस प्राइस सेगमेंट में कोई बहुत अच्छा फ़ोन अगर आता है तो मैं उसको लेकर काफ़ी एक्साइटेड हो जाता हूँ। जैसे कि पास्ट में पिक्सल 5a या पिक्सल 4a मैंने पर्सनली यूज़ किए हैं, बहुत ही शानदार फ़ोन रहे हैं। उसके अलावा गैलेक्सी के A series phone like A fifty three, A seventy three या फिर वन प्लस नॉर्ड फ़ोन या फिर और भी काफ़ी सारे फ़ोन्स मार्केट में इस तरह के आते हैं जो एक परफेक्ट वैल्यू फॉर मनी आपको प्रोवाइड करते हैं। तो हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि कैसे Pixel 6a एक perfect value for money phone आपके लिए होगा और इसमें ऐसी क्या-क्या खास बातें हैं जो इस फ़ोन को स्पेशल बनाती हैं और हमको एक्साइट होने पर मजबूर कर देती हैं कि हाँ ये फ़ोन आ रहा है, इसके लिए वेट करना चाहिए, बहुत ही सेंसेबल डिसीजन होगा और इसको लेना चाहिए। तो आइए वीडियो में बढ़ते हैं आगे और जानते हैं इन सब पॉइंट्स के बारे में। तो सबसे पहला पॉइंट जो Pixel 6a को बहुत ज़्यादा स्पेशल बनाता है वो है इसके हार्डवेयर को लेकर। जैसे कि फ़ोन का design जो कि अपने आप में प्रो सीरीज़ वाले या फिर Pixel 6 सीरीज़ वाले जो फ़ोन्स हैं उनसे काफ़ी मिलता जुलता प्रोवाइड किया गया है। उसके अलावा इसमें जो हमको टेंसर चिप प्रोवाइड की गई है वो एक बहुत ही स्पेशलिटी इस फ़ोन की बन जाती है, क्योंकि ये वही टेंसर चिप है जो कि गूगल के फ्लैगशिप फ़ोन्स में आती है। और ये कुछ कुछ इस तरह का है जैसे कि एप्पल भी अपने फ्लैगशिप प्रोसेसर्स को जैसे ए सिक्सटीन, ए फिफ्टीन वगैरह को प्रो फ़ोन्स में भी देता है, नॉर्मल आईफोन 13 में, 13 प्रो में भी है, मिनी में भी है, यहाँ तक कि आईफोन एस ई में भी वही सिमिलर चिप हमको मिलती है। ये कुछ इसी तरह का यहाँ पर भी गूगल ने करके दिखाया है कि flagship processor, flagship chip, Google की अपनी अपना हार्डवेयर वो जो कि प्रो फ़ोन्स में आता है Pixel 6, Pixel 6 प्रो में, वही हमको Pixel 6a में भी देखने को मिल रहा है। और इसी चिप की वजह से, इसी टेंसर चिप की वजह से मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे बहुत सारे फीचर्स को हम यूज़ कर पाते हैं गूगल के पिक्सल फ़ोन्स में। और क्या-क्या ये फीचर्स होते हैं, किस तरह से टेंसर चिप एक स्पेशलिटी बन जाती है इस फ़ोन की, क्या-क्या स्पेशल चीज़ें प्रोवाइड करती है जिससे कि ये फ़ोन बहुत ज़बरदस्त हो जाते हैं यूज़ करने में, वो हम इस वीडियो में आगे जानेंगे, आप देखते रहिए। तो टेंसर चिप जो है पिक्सल फ़ोन्स पर एक बहुत ही world class speech recognition system को अंजाम देती है, बहुत ही अच्छी तरीके से वो काम करता है और मेरी ओपिनियन में शायद किसी भी स्मार्टफोन पर ये सबसे अच्छा स्पीच रिकग्निशन सिस्टम की तरह काम करता है। उसके अलावा हमको टेंसर चिप की मदद से ही मैजिक इरेजर जैसे फीचर्स भी यूज़ करने को मिलते हैं, जिनमें हम अपनी किसी भी फ़ोटो के बैकग्राउंड में अगर कोई अनवांटेड ऑब्जेक्ट है, जैसे कि आपने अपनी फ़ोटो ली किसी पब्लिक प्लेस पर और पीछे कोई और ऑब्जेक्ट्स आ गए, कुछ और लोग चलते फिरते कैप्चर हो गए आपकी फ़ोटो में, तो आप उसको पर्सनलाइज कर सकते हैं मैजिक इरेजर से, उन लोगों को आप उन फोटो से हटा सकते हैं। ये भी एक बहुत ही शानदार फीचर है।
और इतना ही नहीं, आने वाले टाइम में गूगल ने ये भी बोला है कि हम उन ऑब्जेक्ट्स की जो हमारी फ़ोटोज़ में हैं उनके कलर्स भी चेंज करने का हमको फीचर मिल जाएगा मैजिक इरेजर की तरह ही, और ये भी टेंसर चिप की वजह से ही पॉसिबल हो पाएगा। उसके अलावा लैंग्वेज ट्रांसलेशन और लाइव कैप्शन जैसे ज़बरदस्त फीचर जो कि काफ़ी फास्ट काम करते हैं, हमें Pixel 6 फ़ोन में या Pixel 6a phone में यूज़ करने को मिलेंगे। तो जो गूगल का टेंसर processor है वो अपने आप में एक फ्लैगशिप क्लास का processor है। फ्लैगशिप मतलब जो ऐसा processor जो कि कंपनीज अपने टॉप एंड वेरिएंट फ़ोन्स में यूज़ करती है, जैसे एप्पल का ए सीरीज़ processor हो गया, ए फिफ्टीन, ए फोर्टीन, या फिर सैमसंग का एक्साइनस हो गया, या फिर स्नैपड्रैगन का 8 सीरीज़ के फ़ोन हो गए, जैसे आजकल 8 सीरीज़ जेन 1 चल रहा है। उसी तरह से टेंसर गूगल का एक फ्लैगशिप processor है। गूगल इसको अपने टॉप एंड फ़ोन्स में लास्ट ईयर लॉन्च करके लेके आया था और यही processor हमको अब Pixel 6a में भी मिल जा रहा है। और इसी की वजह से Pixel 6 एक बहुत ही स्पेशल फ़ोन बन जाता है। अपने मार्केट में, अपने प्राइस सेगमेंट में ये किसी भी और फ़ोन को ज़बरदस्त टक्कर देगा और मेरी पर्सनल ओपिनियन में किसी भी और फ़ोन से इस प्राइस सेगमेंट में पिक्सल फ़ोन लेना ही एक वाइज और अच्छा डिसीज़न होगा एंड्रॉयड फैंस के लिए जो एंड्रॉयड को पसंद करते हैं। एक्चुअली जब Pixel 6a के र्यूमर्स आने स्टार्ट हुए थे या फिर मैं वेट कर रहा था कि इस साल Pixel 6a phone आएगा, तो मेरे को मेरी विश लिस्ट में सबसे बड़ा फीचर ये था कि इस फ़ोन के अंदर टेंसर चिप आ जाए तो मज़ा आ जाए। और हालांकि पर्सनली मुझे लगता नहीं था कि गूगल इस फ़ोन के अंदर हमें टेंसर चिप देगा। I was thinking कि शायद स्नैपड्रैगन का कोई 7 सीरीज़ processor या 6 सीरीज़ processor टाइप कुछ इसमें आएगा, बट ऐसा नहीं हुआ और उन्होंने मेरे को गलत साबित कर दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। दूसरी स्पेशलिटी जो इस फ़ोन की मेरे को लगती है वो ये है कि इसका design exactly similar to pro devices है। अगर आप देखेंगे तो पीछे आपको काफ़ी प्रीमियम सा दिखने वाला design मिलेगा, एक नॉचलेस डिस्प्ले मिलेगा, पंच होल डिस्प्ले मिलेगा जिसके बीजल्स बहुत ही छोटे हैं। उसके अलावा जो कैमरा बार है वो एकदम प्रो डिवाइसेस की तरह है, बिल्कुल उन्हीं की तरह की है। तो design को लेकर गूगल ने कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया इस बार और ये भी काफ़ी अच्छी बात बन जाती है। तीसरा पॉइंट जो मुझे लगता है इस फ़ोन को काफ़ी स्पेशल बनाता है वो है इसके कैमराज। अब आप कहेंगे कि इसके अंदर Pixel 6 या 6 Pro की तरह 50 मेगापिक्सल्स के कैमराज नहीं हैं, 12.2 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा है, बट वो भी अपने आप में बहुत ही अच्छा कैमरा, बहुत ही अच्छी फोटोग्राफी लेके आता है, क्योंकि गूगल ने पास्ट में हमको शो कर दिया है कि 12 मेगापिक्सल्स के कैमराज बहुत ही अमेजिंग वर्क कर पाते हैं और इतना बड़ा इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। और अगर आप देखेंगे तो आईफोन में आज तक भी 12 मेगापिक्सल्स के कैमराज ही आते हैं, तो that is not much of a difference. उसके अलावा अल्ट्रा वाइड में भी हमको 12 मेगापिक्सल्स का एक इसमें सेंसर देखने को मिल जाता है। लेकिन अब आप बोलेंगे कि ये तो Pixel 5a जो कि पिछले साल आया था उससे भी कम है, क्योंकि उसमें 16 मेगापिक्सल्स का हमें अल्ट्रा वाइड कैमरा मिला था। लेकिन यहाँ पे खास बात क्या है कि ये 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा होने के बाद भी ज़्यादा अच्छी इमेजेस कैप्चर कर पाएगा बिकॉज इसका जो सेंसर के पिक्सल साइजेस हैं वो थोड़े बड़े हैं, लार्ज हैं, और उसकी वजह से ज़्यादा लाइट कैप्चर कर पाएंगे when we are using the cameras, और उसी की वजह से मोर क्लियर पिक्चर आएंगी, मोर क्लियर वीडियोस कैप्चर हो पाएंगे। इसलिए 12 megapixels is absolutely fine. Pixels phones हमेशा से ही फोटोग्राफी के लिए जाने जाते रहे हैं और मेरी ओपिनियन में इस फ़ोन की फ़ोटोग्राफी एक्सपीरियंस या वीडियो एक्सपीरियंस हमको जो देखने को मिलेगा वो पिक्सल 5a और Pixel 6 या 6 प्रो के बीच में कहीं होगा, जो कि अपने आप में काफ़ी शानदार होगा। इसके अलावा नाइट साइट फोटोग्राफी में भी गजब के लो लाइट शॉट्स हमको देखने को मिलेंगे या यूज़ कर पाएंगे हम, जो कि आईफोन SE के कंपैरिजन में मेरी ओपिनियन में बहुत उम्दा, बहुत ही बेहतर होने वाले हैं। तो Pixel 6 से आना है जुलाई में, जो कि अभी भी थोड़ा सा दूर है, लगभग डेढ़ दो महीने का टाइम उसमें बचा हुआ है। But I am eagerly waiting for that and so should you, अगर आप कोई फ़ोन लेने का प्लान कर रहे हैं इस प्राइस रेंज के सेक्शन में या सेगमेंट में। मुझे ऐसा लगता है कि Pixel 6a इस साल का सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे एक्साइटिंग फ़ोन होने वाला है, अपने फीचर्स को लेकर, अपने चिपसेट को लेकर, अपने डिस्प्ले को लेकर, in everything it is going to have killer performance, और इसीलिए मैं ईगरली इसका वेट कर रहा हूँ। तो आप इस चैनल पर बने रहिएगा ताकि मैं जो इस फ़ोन का रिव्यू वीडियो लेके आऊँगा इसके लॉन्च होने के बाद, जब ये इंडिया में अवेलेबल हो जाएगा, उससे भी आपको हेल्प मिलेगी। और मेरी या हमारी सब की जो एक्सपेक्टेशन इस फ़ोन से है, क्या उन पर वो खरा उतरता है या नहीं उतरता है, उससे वो हमें पता चल पाएगा। तो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। और इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye. But but wait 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 wait, अभी जाने से पहले एक लास्ट चीज़ मैं आपको बोलनी भूल गया। वीडियो अगर पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को दबा देना ताकि आपको मिलते रहें नोटिफिकेशन अपडेट सबसे पहले। Bye bye friends, see you in the next video.